आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given the current flow from A to B as shown in the figure. What is the direction of current in circle? हमें बताना what is the direction of current in circle. हमें circle में current की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब मान लेते हैं हमारे पास क्या था, इस तरह से ए बी वायर था जिसमें करंट ए से बी की तरफ बह रही है, हमने माना करंट I इसमें फ्लो कर रही है। अब अगर यहाँ पे करंट फ्लो कर रही है तो हमारे पास इसके समीप एक circle रखा है इसके क्लोज में, उसमें बताना हमें करंट की डायरेक्शन क्या होगी। हमने अपना बड़ा डायग्राम बना लिया, हमारे पास क्या है, सर्कुलर लूप है, ठीक। अब इसमें हमें करंट की डायरेक्शन बतानी है। तो फिर हम देखते हैं जब किसी वायर में करंट फ्लो करती है तो उस वायर के निकट में या फिर उस वायर के क्लोज में चारों तरफ क्या होता है, मैग्नेटिक लाइंस प्रोड्यूस्ड होती है, ठीक, या फिर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाता है। ये हमें पता है किसी भी वायर में अगर करंट फ्लो करती है तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड होता है। तो यहाँ से देखेंगे इस वायर में भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगा और ये मैग्नेटिक फील्ड जो हमारा circle है इस वायर के बहुत में क्लोज रखा हुआ उससे पास करेंगे, ठीक। तो यहाँ से इस तरह से हमारे पास सर्कुलर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड होगा इस वायर में करंट फ्लो करने की वजह से, और ये मैग्नेटिक फील्ड इस हमारा जो हमारा सर्कुलर लूप है इससे पास करेगा। तो हमें पता अगर किसी लूप से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास करती हैं तो उस लूप, लूप में क्या होता है, हमारे पास फ्लक्स प्रोड्यूस्ड होता है। तो यहाँ से कहेंगे हमारा क्या था, circle था। तो इस सर्कुलर ये हमारा क्या है, एक लूप हम मान सकते हैं। इस circle में क्या होगा, हमारा फ्लक्स प्रोड्यूस्ड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस फ्लक्स में हमारा ये मैग्नेटिक लाइन पास कर रही होगी, फ्लक्स प्रोड्यूस्ड हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से देखेंगे ये जो मैग्नेटिक लाइन होगी, चूंकि ये करंट हमारा कांस्टेंट है तो हमारे फ्लक्स भी क्या हो जाएगा, हमारा कांस्टेंट हो जाएगा। फ्लक्स क्या होता है हमारे पास, फाई बराबर बी ए कॉस थीटा, ठीक। अब यहाँ से एरिया इसका मान लेते हैं, इसका जो लूप था इसका रेडियस क्या है आर, तो इसकी जो एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ये हमारा एरिया कांस्टेंट रहेगा। बी जो यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड निकलेगा करंट आई फ्लो होने की वजह से, वो बी भी हमारा कांस्टेंट होगा। थीटा यहाँ पे जीरो डिग्री हो जाएगा, तो फाई बराबर हो जाएगा हमारे पास बी डॉट ए, ठीक। और ये हमारा क्या आ जाएगा, एक कांस्टेंट होगा, ये हमारा चेंज नहीं हो रहा होगा, ये हमारा कांस्टेंट होगा। अब हमें पता है कि हमें बताना था जो इस circle में इसमें करंट किस डायरेक्शन में फ्लो होगी। तो अगर इसमें यहाँ पे फ्लक्स हमारा चेंज हो रहा होता तो इस लूप में हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होता, उसकी वैल्यू क्या होती है हमारे पास minus d phi by d t. अगर ये इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होता इस सर्कुलर लूप में, तब जाके यहाँ इस लूप में करंट फ्लो करती। पर यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि हमारा फ्लक्स कांस्टेंट है, तो E d phi by d t की वैल्यू यहाँ से देखेंगे, अगर हम देखें d phi is equals to हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो। कांस्टेंट मतलब कि हमारा फ्लक्स में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। फ्लक्स में अगर चेंज नहीं हो रहा है तो यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ ई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। अगर ई की वैल्यू जीरो हो गई तो सर्कुलर लूप में कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी, आई की वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि उस लूप में कोई भी हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स नहीं प्रोड्यूस्ड हुआ या फिर इंडक्शन, ELECTROMAGNETIC INDUCTION नहीं हुआ। इसलिए नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे देखेंगे हमारा फ्लक्स जो प्रोड्यूस्ड हुआ है वो क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट मतलब कि फ्लक्स हमारा चेंज नहीं हो रहा है। फ्लक्स किन बातों पे डिपेंड करता है, मैग्नेटिक फील्ड, एरिया और कॉस थीटा। तो इनके बीच में एंगल अभी हम मान लेते हैं, मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल क्या है हमारे पास जीरो डिग्री है। बी कांस्टेंट होगा क्योंकि ये हमारा जो आई है, आई कांस्टेंट है। अगर आई लगातार चेंज हो रहा होता तो यहाँ पे जो हमारा बी होता, बी चेंज होता।
ठीक, तो यहाँ से फ्लक्स हमारा चेंज होता है, लेकिन आई ना चेंज हो रहा है और एरिया जो circle का है वो तो हमेशा कांस्टेंट ही रहेगा, पाई आर स्क्वायर, तो वो भी नहीं चेंज हो रहा है। तो जो यहाँ से बेसिकली जो फ्लक्स मिलेगा वो क्या होगा, कांस्टेंट रहेगा। अगर फ्लक्स कांस्टेंट है तो डी फाई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। अगर डी फाई की वैल्यू जीरो होगी तो यहाँ से इंड्यूस्ड ई एम एफ ई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। अगर ई की वैल्यू जीरो हो गई तो उस लूप में, सर्कुलर लूप में कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी। तो करंट कब फ्लो करती है, जब आई की वैल्यू क्या होती है हमारी चेंज होती। क्वेश्चन में दिया है आई क्या है, कांस्टेंट है, जो कि यहाँ पे दिया है ए द करंट, करंट की वैल्यू यहाँ बताया नहीं गया करंट बढ़ रही है या घट रही है। अगर करंट कांस्टेंट है तो इस लूप में जो हमारा सर्कुलर लूप है उसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी, तो यहाँ पे कहेंगे नो करंट। ठीक, अगर करंट ही नहीं होगी तो इसके हम डायरेक्शन क्या बताएंगे, तो अगर इसका आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ दीज, यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो हम जल्दबाजी में इस क्वेश्चन में गलतियां कर देते हैं, पर हमेशा याद रखिए अगर आई की वैल्यू कांस्टेंट है तो फ्लक्स कांस्टेंट होगा, फ्लक्स की वैल्यू बी डॉट ए होगी, कांस्टेंट है, अगर फ्लक्स कांस्टेंट है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ जो होता है ई बराबर minus d phi by d t, d phi upon d t की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो करंट भी जीरो हो जाएगी, तो circle में कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।